स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं MCB और MCCB के बीच डिफरेंस के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो MCB की जो फुल फॉर्म होती है वो तो हम में से कई लोगों को पता ही होगी, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। और जो MCCB की फुल फॉर्म होती है वो होती है मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर। तो इनके बीच का जो पहला डिफरेंस होता है वो ये है कि जो MCB होती है वो हमें ओवर करंट या शॉर्ट सर्किट करंट से प्रोटेक्शन देती है, लेकिन जो MCCB होती है वो हमें ओवर करंट के साथ साथ ओवर टेम्परेचर की भी प्रोटेक्शन देती है। इसके बाद जो सेकेंड डिफरेंस है वो रेटिंग के ऊपर है। जो MCB होती है वो 100 एम्पियर तक की रेटिंग की होती है, लेकिन आपको मार्केट में ये सिर्फ 63 एम्पियर तक की देखने को मिलेगी। वहीं जो MCCB है वो 200 एम्पियर तक की अवेलेबल होती है। इसी के साथ जो थर्ड डिफरेंस है वो ये है कि जो MCB होती है उसकी हम ट्रिपिंग लेवल को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो MCCB है उसकी ट्रिपिंग लेवल को कुछ पॉइंट्स तक एडजस्ट किया जा सकता है। डिफरेंस नंबर फोर है कि जो MCB है वो सिंगल पोल, टू पोल और थ्री पोल में अवेलेबल होती है, लेकिन जो MCCB है वो single pole, two pole, three pole और फोर पोल में भी अवेलेबल होती है। एक और ज़रूरी डिफरेंस है कि जो MCB है उसे हम डोमेस्टिक पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। डोमेस्टिक पर्पस मतलब कि जैसे कि दुकानों में या फिर हमारे घरों के अंदर MCB को यूज़ किया जाता है, लेकिन जो MCCB है उसे हम इंडस्ट्रीज़ या फैक्ट्रीज़ के अंदर यूज़ करते हैं, क्योंकि जो MCB होती है उसकी रेटिंग कम होती है और उसे हम घरों के अंदर ही इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो MCCB है उसकी रेटिंग ज़्यादा होने के कारण उसे हम इंडस्ट्रीज़ के अंदर यूज़ करते हैं। एक और ज़रूरी बात कि जो MCB और MCCB है इन दोनों को ही हम लो वोल्टेज एप्लीकेशन पर ही यूज़ कर सकते हैं। भले ही MCCB के केस में हम ज़्यादा करंट को इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जो वोल्टेज है वो कम ही रहेगी MCB या MCCB इन दोनों के केस में। तो ये था आज का हमारा वीडियो MCB और MCCB के डिफरेंस के ऊपर। उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा। अगली वीडियो तक के लिए धन्यवाद।